हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Digital Sahayata पर। आज हम लोग बात करेंगे pradhan mantri awas yojana के बारे में, जिसमें आज pradhan mantri awas yojana ग्रामीण के तहत उत्तर प्रदेश और बिहार में कुछ नई सूची को ऐड किया गया है और लगभग लगभग एक लाख से अधिक लोगों के अकाउंट में पहली किस्त जो pradhan mantri awas yojana ग्रामीण की है उसे डाल दी गई है। ये इस जो एक लाख लोगों को ये पैसे ट्रांसफ़र किए गए हैं, ये कौन-कौन से राज्य में किए गए हैं मैं आप लोगों को बताऊंगा, और कौन-कौन से ग्राम पंचायत में ये पैसे ट्रांसफ़र किए गए हैं ये भी बताऊँगा। तो video में अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप जो है पूरा डिटेल बताऊँगा कि कौन से पंचायत में कितने लोगों को ये पैसे ट्रांसफ़र किए गए हैं। तो दोस्तों चलिए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों उससे पहले आप सभी से अनुरोध है, अगर हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे हम लोग pradhan mantri awas yojana ग्रामीण के वेबसाइट पर आते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आप जो, जो डेली अपडेट्स की यहाँ पर जो पेज है उसमें यहाँ पर कुछ अपडेट आए हैं, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश से कुछ अपडेट यहाँ पर शो हो रहे हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर उत्तर प्रदेश में आज जो है लगभग लगभग छिहत्तर हज़ार से ऊपर लोगों के अकाउंट में पैसे डाले गए हैं। तो दोस्तों इससे पहले मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ कि उत्तर प्रदेश जो pradhan mantri awas yojana ग्रामीण है इसमें आ, किस प्रकार से आपको पैसे रिसीव होते हैं। तो आपको सबसे पहले जो रजिस्ट्रेशन का काम पूरा करना पड़ता है, जो कि आपके ब्लॉक या फिर पंचायत स्तर के कार्यालय में किए जाते हैं। आपको पहले रजिस्टर्ड हो जाना है pradhan mantri awas yojana ग्रामीण के वेबसाइट पर। आप जैसे ही रजिस्टर्ड हो जाते हैं तो रजिस्टर्ड होने के एक या फिर दो दिनों के अंदर आपका जो आवास है वो जियो टैगिंग के लिए तैयार हो जाता है। जियो टैग होने के बाद कुछ दिनों तक जो आपका आवास है वो पेंडिंग रहता है और उसके बाद आपका आवास को सेंशन कर दिया जाता है। आपका आवास सेंशन होने के बाद आपका आवास जो है, आवास का स्टेटस जो है वो रेडी हो जाता है पेमेंट के लिए। तो यहाँ पर पहले से ही जो सूची को ऐड किया गया था वो मैं आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि किस प्रकार से आपको चेक करना है। तो यहाँ पर जो सूची ऐड की गई थी उसी सूची में से जो ये पेमेंट हुई है, तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश में इतने पेमेंट हुए हैं, उसके बाद बिहार में भी कुछ पेमेंट हुए हैं, लेकिन उनके अकाउंट में शायद पैसा अभी तक आया नहीं है। तो आपको चेक कर लेना है। अभी एफ टी ओ जो है जनरेटेड जनरे जो एफ टी ओ है उसे जनरेट कर दिया गया है, तो एक या फिर दो दिनों के अंदर बिहार में पेमेंट हो जाएंगे। यहाँ पर उसके बाद मैं आप लोग को बता देता हूँ वेस्ट बंगाल में भी कुछ पेमेंट हुए हैं आज, तो उन लोग जो है अपना जो एफ टी ओ को ट्रैक करके पता लगा सकते हैं कि उस, उनका जो पेमेंट का स्टेटस है वो क्या है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप जो है अपना एफ टी ओ को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों जो सूची निकालने की प्रक्रिया है वो मैं पिछले video में आप लोगों को बता चुका हूँ, तो उस video को देख के आपको पता लगा लेना है कि किस प्रकार से आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर को नंबर को निकाल सकते हैं। वहाँ पर क्लिक करके आप जो है अपना एफ टी ओ को निकाल सकते हैं और पेमेंट के स्टेटस को भी पता कर सकते हैं, ताकि आपको पता चल जाए कि कौन से ग्राम पंचायत में ये पेमेंट हो रही है। तो दोस्तों अगर video अच्छी लगे तो video को like करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।